सो वही शो Taarak Mehta का उल्टा चश्मा की आने वाली स्टोरी काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आने वाली स्टोरी में अब अब्दुल को फाइनली 11 लाख रुपए मिलने वाले हैं, जिसकी कि अब्दुल को ज़रूरत थी। और वो 11 लाख रुपए गोकुलधाम सोसाइटी के मेंबर्स ही देने वाले हैं, जिसमें कि टप्पू सेना होगी। अब इस भले ही यहाँ पे अब्दुल ने सोसाइटी के लोगों से पैसे लेने से मना कर दिया हो, लेकिन एट the end Abdul को सोसाइटी के लोगों की हेल्प लेनी ही पड़ी। जी हाँ इस आने वाली स्टोरी में हम सभी लोग देखने वाले हैं कि जो दही मटकी हांडी का कार्यक्रम स्टार्ट हुआ है, उसे एट the end Tappu सेना ही जीतेगी, जिसमें कि ग्यारह लाख ग्यारह हज़ार रुपये का इनाम उस टीम को मिलेगा जो कि इस दही हांडी को फोड़ेगी। तो भाई सिंपल सी बात है कि टप्पू सेना के अलावा इस इनाम को और कौन जीत सकता है, और टप्पू सेना को ये इनाम जीतना ही पड़ेगा अगर उन्हें अब्दुल को सोसाइटी से जाने से रोकना है तो। लेकिन भाई साथ ही एक बहुत बड़े राज से पर्दा हटने वाला है कि आखिरकार अब्दुल को इतने पैसों की ज़रूरत क्या आन पड़ी कि वो सोसाइटी को छोड़कर और दुकान को बेचकर हमेशा हमेशा के लिए जा रहा था।